अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है Chemiosmosis और Oxidative Phosphorylation, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। इस प्रोसेस के अंदर हमने एक ही काम करना है, सिंथेसिस करना है एटीपी मॉलिक्यूल को, एटीपी के मॉलिक्यूल को बनाना है। पर किसकी मदद से बनाना है? With the help of energy. अब ये एनर्जी कहाँ से आती है? ये लाइब्रेट होती है ड्यूरिंग ऑक्सीडेशन। जब हम ऑक्सीडेशन करेंगे उस वक्त एनर्जी निकलती है और इस एनर्जी की मदद से हमने एटीपी के मॉलिक्यूल्स को बनाना है। अब ये ऑक्सीडेशन किसकी करवानी है? ये हमने करवानी है रिड्यूस को एंजाइम की, मतलब कि एन ए डी एच की टू की और एफ ए डी एच की टू की। ऑक्सीडेशन करने के बाद एनर्जी जो रिलीज़ होगी उसको यूज़ किया जाएगा एटीपी को बनाने के लिए। इसको कहते हैं Chemiosmosis या Oxidative Phosphorylation है। अब Oxidative Phosphorylation में होता क्या है? इसमें जो एंजाइम रिक्वायर होता है ना, वो याद रखिएगा, उसका नाम है they are called ATP synthetase. मतलब वो एंजाइम जो इस पूरे प्रोसेस को चलाएगा, जिसकी मदद से सिंथेसिस होगी एटीपी, उसका नाम है एटीपी सिंथेटेज, जिसको ऑक्सीसोम भी कहते हैं या स्टॉक्ड पार्टिकल भी नाम देते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन है और इस इनर मेम्ब्रेन के ऊपर ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन है जो आपको नज़र आ रही है और ये चल रही है। इसके अंदर ये देखिए आपको प्रोटीन के कॉम्प्लेक्स नज़र आ रहे हैं, ये प्रोटीन के कॉम्प्लेक्स हैं। इसी दौरान ये जो एन ए डी एच है ये कन्वर्ट होती है एन ए डी के अंदर और ये प्रोटॉन को पंप कर दिया जाता है इस जगह पर जिसको नाम देते हैं इंटर मेम्ब्रेन स्पेस। तो जो माइटोकॉन्ड्रिया की दो मेम्ब्रेन है उस मेम्ब्रेन के अंदर जो खाली जगह है उसका नाम है इंटर मेम्ब्रेन स्पेस और प्रोटॉन को पंप करके भेज दिया जाता है इस इंटर मेम्ब्रेन स्पेस के अंदर। आप देखिए यहाँ से पंप करके जा रहा है इंटर मेम्ब्रेन स्पेस के अंदर और एक वक्त आएगा कि इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में जो माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन, दोनों मेम्ब्रेन, आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के दरमियान जो खाली जगह है वहाँ पे प्रोटॉन की तादाद ज़्यादा हो जाएगी। जैसे प्रोटॉन की तादाद ज़्यादा हो जाएगी तो प्रोटॉन हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जाएगा और जिसकी मदद से जाएगा उसका नाम है एटीपी सिंथेटेज। ये है एटीपी सिंथेटेज। इस एटीपी सिंथेटेज के दो पार्ट हैं, एक को नाम दिया जाता है एफ ज़ीरो चैनल और एक को नाम दिया जाता है एफ वन पार्टिकल। जैसे ही प्रोटॉन हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट की तरफ जाता है तो इस प्रोटॉन की एनर्जी को यूटिलाइज करता है एटीपी सिंथेटेज और फिर एडीपी को फॉस्फेट के साथ जोड़ देता है और बना देता है किसको, एटीपी को। आप ये देख सकते हैं ये जो प्रोटीन का कॉम्प्लेक्स है इसका नाम N A D, N A D H dehydrogenase complex है, इसका नाम साइटोक्रोम रिडक्टेज कॉम्प्लेक्स है, इसका नाम साइटोक्रोम ऑक्सीडेज कॉम्प्लेक्स है। इनका एक ही काम है जो क्या करना, ऑक्सीडेशन करना और ऑक्सीडेशन करने के बाद प्रोटॉन को अंदर पंप करते जाना। जैसे अंदर पंप होते जाएंगे इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में इकट्ठे हो जाएंगे, वही जो प्रोटॉन ज़्यादा कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जाएंगे तो इसकी एनर्जी को यूटिलाइज़ करेगा एटीपी सिंथेटेज और जैसे प्रोटॉन को मैट्रिक्स में दोबारा वापस भेजा जाएगा उस एनर्जी को इस्तेमाल किया जाएगा एडीपी को फॉस्फेट जोड़ने में और क्या बना दिया जाएगा एटीपी को। अब इसको ज़रा समझते हैं ज़रा डिटेल के अंदर। ये जो एटीपी सिंथेटेज जो एंजाइम, ये जो मैंने अभी बताया है, ये कहाँ लोकेटेड है? इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में। ये देख सकते हैं, ये जो इनर मेम्ब्रेन है, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन, यहाँ पे मौजूद है एटीपी सिंथेटेज। इसके दो पार्ट्स हैं, एक है एफ जीरो ऊपर वाला और ये है एफ वन है। एफ जीरो एम्बेडेड होता है इन द मेम्ब्रेन, ये देख सकते हैं अंदर धसा हुआ है, एम्बेडेड है। इसका काम है इन्वॉल्व होना to move movement of proton from inter membrane space to matrix. इसका एक ही काम है, प्रोटॉन को यहाँ से नीचे मैट्रिक्स की तरफ पंप करना है, मूवमेंट करवाना है। ये नीचे वाला एफ वन जो पार्टिकल है, ये वाला एफ वन पार्टिकल, ये हेड लाइक पार्ट होता है जो प्रोजेक्टेड होता है, निकला हुआ होता है from the surface of membrane toward the matrix. तो मैट्रिक्स की तरफ ये निकला हुआ जो हेड है, इसका नाम क्या है? एफ वन पार्टिकल है। इसका काम क्या है? It involves in the synthesis of ATP. इसका काम है एटीपी को बनाना बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ, मिलाने से एडीपी को इनऑर्गेनिक फॉस्फेट से और क्या बना देना एटीपी। तो एफ जीरो का काम है सिर्फ उसको मूवमेंट करवाना मैट्रिक्स की तरफ, और इसका काम है सिंथेसिस करवा देना एटीपी को, जिसको नाम दिया जाता है एफ वन पार्टिकल। अब मैं ज़रा आपको बताता चलूँ कैसे ये एटीपी बनी और क्या हुआ क्या। देखें, सबसे पहले एक्टिवेशन करते हैं एटीपी सिंथेटेज। ये जो मैंने आपके सामने स्ट्रक्चर बताया था, ये एक्टिवेट कैसे होता है। It activates when proton gradient having higher concentration of proton, जब ज़्यादा कंसंट्रेशन होगी प्रोटॉन की on the F zero side as compare to F one side पर। तो ये देखिएगा आपके सामने, यहाँ पे प्रोटॉन की तादाद ज़्यादा होगी, यहाँ देखिएगा प्रोटॉन की तादाद ज़्यादा होगी और इस तरफ प्रोटॉन की काम जो तादाद है वो कम होगी। जैसे वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जाएगा तो ये एफ वन पार्टिकल एक्टिवेट हो जाएगा। तो कहता है जैसे ये हायर कंसंट्रेशन जो होगी एफ जीरो साइड पर as compare to F one side पर, तो क्या होगा? The flow of proton through F zero, ये आगे की तरफ प्रोटॉन मूव करेगा, F zero channel induce F one particle, जो कि इंड्यूस करेगा एफ वन पार्टिकल को to function as ATP synthetase, कि वो काम अदा करे F one particle as ATP synthetase की तरह परफॉर्म करेगा। और ये जो एटीपी सिंथेटेज है, जैसे ही एफ वन पार्टिकल इंड्यूस होगा, ये एडीपी को फॉस्फेट के साथ जोड़ देगा और क्या बना देगा? एटीपी। और प्रोटॉन ऊपर से इन इंटर मेम्ब्रेन स्पेस से आ जाएगा कहाँ पे? मैट्रिक्स पे के पास आ जाएगा। The energy of proton gradient, यही जो एनर्जी प्रोटॉन ग्रेडियंट की इज यूज टू अटैच, यही इस्तेमाल की गई एनर्जी को किसको अटैच करने को? फॉस्फेट रेडिकल को, किसके साथ? एटीपी के साथ। इस पूरे प्रोसेस में जो एक एन ए डी एच की टू है, इसको ऑक्सीडाइज करके तीन एटीपी बनाए जाएंगे और एक एफ ए डी एच टू को दो एटीपी इससे बनाए जाते हैं ऑक्सीडेशन प्रोसेस से, जिसका नाम क्या है Oxidative Phosphorylation. और इस थ्योरी ऑफ एटीपी प्रोडक्शन को या इस मैकेनिज्म को दूसरा नाम देते हैं, they are called Chemiosmosis है। ये एक ऐसा मैकेनिज्म है जिसको एक्सप्लेन किया था पीटर मिचेल ने और इसने रिसीव किया था नोबेल प्राइज़ 1978 को फॉर his Chemiosmosis theory की वजह से, जो कि एटीपी प्रोडक्शन के लिए माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट के अंदर। जज़ाकल्लाह, बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक था, एज इट इज़ लिखेंगे इंशाल्लाह आपके नंबर नहीं कटेंगे। ओके भाई, अल्लाह हाफिज़।